सब्सक्राइब करिए HiFi Study चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
Hello friends, welcome back my YouTube channel HiFi Study. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर गया हूँ साइंस का मॉक टेस्ट, जो आप सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट हो सकता है। दोस्तों यहाँ पर इन क्वेश्चनों के जवाब आप लोग फटाफट से देना जितने जल्दी हो सकेगा। तो यहाँ पर दोस्तों जैसा कि पहला क्वेश्चन है बनता है कि अमरबेल होती है, क्या होती है? परजीवी होती है, सहजीवी होती है, कीटभक्षी होती है या मतोप मृतोपजीवी होती है। दोस्तों फटाफट से इसका आंसर बताइएगा। बिल्कुल सही आंसर, यानी जो भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर I answer दे रहे हैं एकदम करेक्ट आंसर दे रहे हैं। यानी क्या हो जाएगा यहाँ पर अमरबेल क्या होती है? परजीवी होती है। साथ में यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा बनता है वो बनता है निम्नलिखित में से उभयचर प्राणी है। ये क्वेश्चन हमारा 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखना इसको। निम्नलिखित में से उभयचर प्राणी है, क्या हो जाएगा यहाँ पर? खरगोश हो जाएगा, चूहा हो जाएगा, गाय हो जाएगा या कछुआ हो जाएगा। फटाफट से इसका आंसर आप लोग बताइएगा। तो निम्नलिखित में से उभयचर प्राणी है, क्या है? खरगोश, चूहा, कछुआ, गाय। बिल्कुल सही आंसर, यानी उभयचर प्राणी क्या होता है इसमें? कछुआ हो जाएगा, ठीक है। चूहा जो है वो उभयचर प्राणी नहीं है, गाय भी नहीं है और खरगोश भी नहीं है, उस क्या हो जाएगा? कछुआ हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अगला जो क्वेश्चन वो भी 2016 में क्वेश्चन पूछा गया है, यानी निम्नलिखित में से कौन सा मछली का अनुकूलन अंग नहीं है? मछली का अनुकूलन अंग नहीं है, कौन सा है? धारादेखित शरीर है, पंख है, गलफड़े हैं या फेफड़ा है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फेफड़ा, बिल्कुल सही आंसर है, यानी ऑप्शन नंबर the correct answer हो जाएगा, अनुकूलन अंग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दोस्तों बनता है कि एथीन गैस के बहुलीकरण से निर्माण होता है, किसका निर्माण होता है? जल का होता है, प्लास्टिक का होता है, कांच का होता है या साबुन का होता है? बिल्कुल सही आंसर, यानी जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा वो कौन सा आंसर हो जाएगा? वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा, यानी प्लास्टिक का है, ठीक है, एथीन गैस। उसके बाद N A T N A two C O three तथा सी ए ओ थ्री के मिश्रण को रेत के साथ 1200 डिग्री सेंटीग्रेड के ताप पर पिघलाकर बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? मृत कांच बनाया जाता है, कठोर कांच या जेना कांच या फिर फिल्टर कांच। बिल्कुल सही आंसर है, यानी कौन सा कांच बनाया जाता है? वो मृदु कांच बनाया जाता है, यानी option number R right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों यहाँ पर कि कठोर कांच या पोटास कांच का सूत्र है। कठोर कांच या पोटास कांच का इसमें से सूत्र कौन सा है? K two P B O six S I O two या K two O C A O या फिर six S I O two या K two C L three P B O या K two C L three C O three, कौन सा है इसमें से कठोर कांच या पोटास कांच का सूत्र? गलत है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बारह राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? K two O C A O और C sorry six S I O three हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा पोटास कांच का सूत्र, ठीक है। अगला यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि सजीव जगत का प्रमुख लक्षण है। सजीव जगत का प्रमुख लक्षण क्या हो जाएगा? गति हो जाएगा, नियंत्रण हो जाएगा, समन्वय हो जाएगा या उपरोक्त सभी हो जाएगा। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। यानी यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा, उपरोक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन दिया गया कि पर्णहरिम होता है। पर्णहरिम क्या होता है? पौधों में होता है, जंतुओं में होता है, आ बाबा दोनों में होता है या दोनों में से कोई नहीं हो जाएगा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा पौधों में, यानी पर्णहरिम किसमें होता है? पौधों में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दोस्तों देखने को मिलता है कि इनमें से कौन सा मृतोपजीवी है? मृतोपजीवी पूछा गया है यहाँ पर, मृतोपजीवी, ठीक है। अमरबेल हो जाएगा, फफूंद हो जाएगा, यूट्रिकुलेरिया हो जाएगा या सनड्यू हो जाएगा, सनड्यू। तो यहाँ पर जो राइट हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फफूंद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फफूंद हो जाएगा, एकदम राइट आंसर। उसके बाद देखते हैं जो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है वो 2017 में क्वेश्चन पूछा गया है, यानी मछली में श्वास लेने के लिए कौन सा अंग पाया जाता है? कौन सा अंग पाया जाता है? फेफड़ा पाया जाता है, गलफड़, उपयुक्त सभी या त्वचा। ये तो आपको आंसर पता ही होगा, इसमें बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत ही नहीं है, लेकिन तब भी जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गलफड़ा हो जाएगा। अगला यहाँ पर क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा पौधों के बीज द्विबीजपत्री श्रेणी के हैं? कौन सा है? गेहूँ और जौ, मटर और चना, जौ और चावल, चना और चावल, यानी द्विबीजपत्री श्रेणी के हैं। द्विबीजपत्री का मतलब होता है जिनमें दो दल पाए जाते हैं, ठीक है, दो बीज पत्र पाए जाते हैं या दो दल पाए जाते हैं। यानी जब पौधा जब बीज जमता है तो वहाँ पर देखते होंगे आप पत्ती से पहले दो जो पत्र निकलते हैं, बीज पत्र निकलते हैं, उन्हीं को कहते हैं बीज पत्र या दल कहते हैं या द्विबीज पत्री कहते हैं, यानी पत्र उनको कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर गेहूँ और जौ जो हो जाएगा हमारा, ठीक है, वो हमारा राइट आंसर नहीं हो जाएगा क्योंकि गेहूँ एक बीज पत्री है और जौ हमारा क्या है, द्विबीज पत्री है, ठीक है। सॉरी जौ भी जो हमारा है वो एक बीज ही पत्री है, और जौ और चावल हो जाएगा ये भी नहीं हो जाएगा, और चावल और चना ये भी नहीं हो जाएगा, और जो हमारा हो जाएगा राइट आंसर वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मटर और चना। जब मटर और चना होता है उसको आप पानी में भिगो दीजिए, 10 से 12 घंटे भिगोए रहे, उसके बाद आप उसको आसानी के साथ उसका जो एक परत होता है उसको हटा के, ठीक है, जिसे बीज चोल के नाम से जानते हैं, तो उसको जब हटाएंगे, ठीक है, तब उसको जब हटाने के बाद देखेंगे तो उसमें अंदर दो दल होते हैं, ठीक है। आप लोगों ने मटर की दाल, चने की दाल भी खाई होगी, वो दो दलों में विभाजित हो जाती है। उसके बाद देखते हैं जो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन है कि पर्ण या पत्ती का प्रमुख कार्य क्या है, ठीक है। पर्ण पत्ती का प्रमुख कार्य क्या है? श्वसन, भोजन बनाना, उपरोक्त सभी या उत्स्वेदन।
तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर द हो जाएगा, यानी उपरोक्त सभी ये सारे कार्य होते हैं पत्ती के। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 2015 में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी पौधों पौधों में उत्तेजनशीलता का प्रदर्शन स्पष्ट दिखाई देता है। किसमें दिखाई देता है? आम में दिखाई देता है, छुई मुई में दिखाई देता है, नीम में या अदरक में। तो राइट आंसर यहाँ हो जाएगा, यानी उत्तेजनशीलता सभी को पता है, छुई में दिखाई देता है, यानी छुई को जब टच करते हैं वो उसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो अंदर की तरफ बंद हो जाती हैं। साथ में यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन देखने को मिलता है कि भोजन संचय के लिए अपस्थानिक जड़ का रूपांतरण है, ये भी क्वेश्चन 2015 में पूछा गया है। तर्क रूप हो जाएगा, पड़ाव स्तंभ हो जाएगा, कंदगुच्छ हो जाएगा या कुंभी रूप हो जाएगा। फटाफट से इसका आंसर बताइए। जी बिल्कुल सही आंसर है, यानी जो हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा वो शाह हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कंदगुच्छ हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं जो अगला क्वेश्चन दिया गया है, यानी मूली मूसला जड़ किस प्रकार का रूपांतरण है। मूली मूसला जड़ जो है वो किस प्रकार का रूपांतरण है, वो सभी को पता है, तर्क रूप का है। ठीक है, ऑप्शन नंबर आ करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर मिलता है कि किस पौधे की पत्तियों पर अपस्थानिक जड़ें उत्पन्न हो जाती हैं। किस पौधों की पत्तियों पर अपस्थानिक जड़ें उत्पन्न हो जाती हैं। अपस्थानिक का मतलब होता है झगड़ा जड़ें जिन्हें कहते हैं। ठीक है, जड़ें दो प्रकार की होती हैं, मूसला और अपस्थानिक। यानी मूसला जो द्विबीजपत्री पाया जाता है और अपस्थानिक जिन्हें झगड़ा जड़ें कहते हैं वो एक बीजपत्री पौधे की जड़ें होती हैं। तो यहाँ पर सिंघाड़ा हो जाएगा या फिर विग्नेनिया हो जाएगा या शकरकंद हो जाएगा या फिर परवल हो जाएगा। तो विग्नेनिया जो हो जाएगा ये हो जाएगा हमारा राइट आंसर। यानी इनमें क्या होता है, इनकी पत्तियों पर जो है वो अपस्थानिक जड़ें निकल आती हैं। ठीक है, उसके बाद देखते हैं जो अगला क्वेश्चन दिया गया कि एक पत, एक बीज पत्री बीज है, एक बीज पत्री बीज है कौन सा है, यानी जिसमें एक दल होता है सिर्फ। ठीक है, चना हो जाएगा, चना हमारा दो बीज पत्री हो जाएगा, अंडी जो हो जाएगा हमारा वो भी दो बीज पत्री हो जाएगा, मटर भी दो बीज पत्री, यानी जो मक्का होता है वो हमारा एक बीज पत्री होता है, यानी उसके दल जो है अलग अलग नहीं किए जा सकते हैं। अगला यहाँ पर क्वेश्चन बनता है वायु द्वारा परागण किसके पुष्पों में होता है। वायु द्वारा परागण किसके पुष्पों में होता है? तो वायु द्वारा जो परागण होता है वो ना तो गुड़हल में होता है, ना तो नींबू में होता है, ना तो आम में होता है, यानी किस में होता है? गेहूं में होता है वायु द्वारा परागण दोस्तों। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इनको आप लोग ध्यान से देखना। अगला जो हमारा क्वेश्चन बनता है यानी जल द्वारा पर परागण होता है, जल द्वारा पर परागण होता है नारियल में होता है, वेलिसनेरिया में होता है, या फिर कमल में होता है, या फिर गेहूं में होता है जल द्वारा पर परागण। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वेलिसनेरिया में होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो बनता है यानी बीज कितने प्रकार के होते हैं, तो सभी को बताया था अभी मैंने इससे पहले ही बताया था बीज कितने प्रकार के होते हैं। बीज दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन कौन से होते हैं? एक बीजपत्री होते हैं, द्विबीजपत्री होते हैं। यानी एक बीजपत्री में जो जड़ें निकलती हैं वो अपस्थानिक यानी झगड़ा जड़ें निकलती हैं, और जो एक दो बीजपत्री होती हैं उनमें जड़ें जो होती हैं वो प्राथमिक जड़ें, द्वितीयक जड़ें और तृतीयक जड़ों के रूप में निकलती हैं, यानी जिन्हें मूसला जड़ के नाम से हम लोग जानते हैं। उसके बाद देखते हैं जो अगला यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, यानी प्रांकुर किसका उपभाग है। प्रांकुर किसका उपभाग है? भ्रूण का है, बीजपत्र का है, नाभिक का है या निभाग का है?
बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी प्रांकुर जो है वो किसका है, भ्रूण का होता है, ठीक है, भ्रूण का उपभाग होता है प्रांकुर। अगला यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि पत्तियों द्वारा कायिक प्रवर्धन होता है ब्रायोफिलम में, अदरक में, वेलिसनेरिया में या सैटेरिया में, सेजिटीरिया में, ठीक है। ये भी जो क्वेश्चन हमारा है वो 2015 में पूछा गया, बिल्कुल राइट आंसर है, यानी जो जो भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर आ आंसर दे रहे हैं ब्रायोफिलम में, बिल्कुल सही उन सभी का आंसर है। उसके बाद देखते हैं जो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, यानी पुष्प के पुष्पवृंत का फूला हुआ शीर्ष कहलाता है, क्या कहलाता है? पुंकेसर कहलाता है, पुष्पासन कहलाता है, परागकोश कहलाता है या परागधानी कहलाता है। बिल्कुल सही आंसर है, यानी जो भी student option number by answer दे रहे हैं एकदम करेक्ट आंसर है, यानी पुष्पासन कहलाता है। और साथ में आपको बताते चलते हैं कि अगर विज्ञान की किसी भी पीडीएफ आप लेना चाहते हैं, किसी भी प्रकार की अगर आपको पीडीएफ लेना है तो पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाती है टेलीग्राम चैनल पे, जो कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में अगर आप टेलीग्राम पर सर्च करते हैं HiFi Study 94, अगर आप ये सर्च करते हैं तब आपको वहाँ पर भी चैनल प्रोवाइड हो जाएगा और वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। उसके बाद जो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, यानी सर्वलिंगी पौधे का उदाहरण है। सर्वलिंगी पौधे का उदाहरण है आम हो जाएगा, कद्दू हो जाएगा या आवा दोनों हो जाएंगे या दोनों में से कोई नहीं हो जाएगा। बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी सर्वलिंगी जो पौधे होते हैं वो आम और कद्दू दोनों होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर हमारा सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, आ व बा दोनों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये कि चने के बीज में चने के बीज में हो हल्के पीले रंग की संरचना का नाम क्या होता है। हल्के पीले रंग की संरचना का जो नाम होता है उसको आपको बताना है। बीज चोल कहते हैं, भ्रूण कहते हैं, मूलांकुर कहते हैं या बीज पत्र कहते हैं, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि एक बीज पत्री, द्विबीज पत्री, ठीक है, पत्री नाम सुना है आपने, यानी क्या हो जाएगा यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बीज पत्र हो जाएगा। यानी बीज के जो अंदर का जहाँ भोजन संचय होता है वो बीज पत्र में ही भोजन संचय होता है, ठीक है। और बीज पत्र को ढके हुआ एक आवरण होता है, जैसा कि चना आप लोगों ने देखा होगा, चना को जब भिगो देते हैं तो वहाँ पर एक आवरण फूल जाता है, ठीक है। पूरा चना जब फूल जाता है तो वहाँ से कभी कभी देखते हो कि एक पत्र निकल आता है, उसके बाद अंदर जो बीज पत्र होते हैं वो दिखाई देते हैं। तो वो जो ऊपर की परत होती है चने में भूरे कलर की, उसे क्या कहते हैं, बीज चोल के नाम से जानते हैं। अगला जो यहाँ पर क्वेश्चन है दोस्तों 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है, यानी सुसुप्त पौधा कहा जाता है, किसको कहा जाता है, जड़ को कहा जाता है, बीज को कहा जाता है, पत्ती को कहा जाता है या फूल को कहा जाता है। बिल्कुल सही आंसर, यानी सुसुप्त पौधा कहा जाता है, बीज को कहा जाता है। यानी कभी कभी क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कुछ पौधे हैं जो ठंडी में उगते हैं, लेकिन क्या होता है कि ठंडी में उगते हैं और जैसे मान लीजिए गेहूं हो गया हमारा, ठीक है, लेकिन गेहूं तो लगभग हर मौसम में अब अंकुरित किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि अगर गेहूं जो है वो आपका अप्रैल या मई में जब उसकी फसल की कटाई होती है, साथ में अगर गेहूँ गिर जाता है, जो बीज गिर जाते हैं, तो वो सुसुप्तावस्था में पड़े रहते हैं ज़मीन के अंदर, ठीक है। सुसुप्तावस्था में ज़मीन के अंदर तब तक पड़े रहते हैं जब तक उनका जमने का मौसम नहीं आता है। यानी मौसम कब आता है, उधर आपका ठंडी से पहले, यानी पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर या तीस नवंबर तक गेहूं की जो बुआई होती है वो होती है, ठीक है। तो वहाँ पर जैसे उसका मौसम आएगा, एटमॉस्फेयर जो आएगा, टेम्परेचर जो उसका आएगा, तभी वो गेहूं जो होता है, जो सुसुप्तावस्था में पड़ा होता है, वो जमने लगता है या फिर जम जाता है, ठीक है। तो इसी को क्या कहते हैं, सुसुप्ता व सुसुप्त पौधे कहा जाता है। किसको कहा जाता है, बीज को। यानी किसी भी प्रकार का अगर बीज है तो वो क्या होता है, सुसुप्त पौधा होता है, सोया हुआ पौधा होता है, वो अभी जमा नहीं हुआ है, इस वजह से उसे सोया हुआ पौधा कहते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद देखते हैं जो अगला क्वेश्चन दिया गया है, बीज के गर्भाशय के अंगों की सुसुप्तावस्था से जागृतावस्था में आने की क्रिया को कहते हैं, निषेचन कहते हैं, परागण कहते हैं, पुष्प निर्माण कहते हैं या फिर अंकुरण कहते हैं। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही आंसर, सभी का आंसर सही है। बीज के गर्भाकाल में अंकों कुछ लोग के गलत है, ठीक है। अंगों की जो सुसुप्तावस्था होती है उसमें क्या होता है कि अंकुरण जो होते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर साइज राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं जो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समय का मात्रक आपको बताना है, समय का मात्रक आपको बताना है, बिल्कुल सही है। समय का मात्रक सेकंड होता है, सबसे छोटी इकाई जो होती है समय का मात्रक जो होता है सेकंड ही होता है, ठीक है। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन दिया गया है, कोण का मात्रक होता है, ये भी क्वेश्चन दो हज़ार पंद्रह में पूछा गया है। मोल होता है, एम्पियर होता है या स्टेरेडियन होता है या रेडियन होता है। कोण का मात्रक आपको बताना है, तो कोण का मात्रक क्या हो जाएगा, रेडियन हो जाएगा, ठीक है। अगला यहाँ पर क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि किसी वस्तु के तल के क्षेत्रफल का मात्रक है, 2016 में क्वेश्चन पूछा गया है, तो क्या हो जाएगा, घन मीटर, मीटर, वर्ग मीटर या किलोमीटर। किसी वस्तु के तल का क्षेत्रफल का मात्रक क्या हो जाएगा यहाँ पर, बिल्कुल सही आंसर यानी वर्ग मीटर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सात करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दोस्तों बनता है कि मापन के निश्चित नियमों के अनुसार वस्तुओं को अंक प्रदान करने की प्रक्रिया है। मापन की यह परिभाषा दी है, किसने दी है, स्टीवेंसन ने, थॉर्नडाइक ने, माइकल ने या कर्निस ने। बिल्कुल सही आंसर है, यानी जो भी student option number A answer दे रहे हैं एकदम करेक्ट आंसर है, यानी स्टीवेंसन ने दी थी इसकी परिभाषा। अगला यहाँ पर क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि यदि मापन के सभी यंत्र तथा साधन विश्व से समाप्त कर दिए जाएं तो आधुनिक सभ्यता बालू की दीवार के समान ढह जाएगी। यह कथन किसका है, पील का है, रॉस का है, माइकल का है या फिर कार्निश का है।
बिल्कुल सही आंसर है, यानी जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। ठीक है, और वीडियो को बिल्कुल भी लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अगर ये टेस्ट आपको पसंद आया है तब। ठीक है, अगला यहाँ पर क्वेश्चन हो जाएगा कि एक गज बराबर होता है, 2017 में क्वेश्चन पूछा गया है, एक गज बराबर होता है तीन फुट के होता है। एक जो गज होता है वो तीन फुट के बराबर होता है, साथ में एक फुट बराबर होता है, किसके बराबर होता है, एक फुट। तो एक फुट जो हमारा होता है वो होता है तीस दशमलव चार आठ, लेकिन जो मिनिमम हम लोग मानते हैं वो तीस ही मानते हैं। ठीक है, कितना मानते हैं, तीस मानते हैं, तीस सेंटीमीटर बराबर एक फुट कहते हैं। ये भी जो क्वेश्चन है दो हज़ार अट्ठारह में क्वेश्चन पूछा गया। तो दोस्तों ये थे आप सभी के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि साइंस का मॉक टेस्ट था। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है तुरंत बताइएगा, और साथ में अगर किसी भी साइंस के वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपको मिल जाएगा, जहां से आप लोग कमेंट करते हैं वहां पर आपको मिल जाएगी प्लेलिस्ट। साथ में प्लेलिस्ट अगर किसी भी सब्जेक्ट के देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो आपको मिल ही जाएगी। तो दोस्तों तब तक के लिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you दोस्तों, जय हिंद जय भारत।